durg के गंजपारा चौक पर पिछले दिनों हुई हत्या में फरार पांच आरोपियों में से तीन आरोपियों को durg पुलिस ने धर दबोचा है। durg कोतवाली पुलिस ने हत्या की प्लानिंग और घटना की जानकारी लेने तीनों आरोपियों को घटनास्थल ले जाकर जानकारियां ली।
पार्किंग ठेकेदार मंत्री यादव की पिछले दिनों durg के गंजपारा चौक पर पुरानी रंजिश के चलते धारदार चाकू से वार कर हत्या कर दी गई थी। घटनास्थल से फरार आरोपियों की तलाश में durg पुलिस सघनता से जुटी हुई थी। इसी मामले में durg पुलिस को शनिवार को बड़ी सफलता मिली। हत्या के मामले में फरार पांच आरोपियों में से तीन आरोपियों को durg कोतवाली पुलिस ने धर दबोचा। वहीं अन्य दो आरोपी की पतासाजी पुलिस द्वारा की जा रही है। durg कोतवाली पुलिस ने थाना प्रभारी महेश ध्रुव के नेतृत्व में गिरफ्तार तीनों आरोपियों से घटना के प्लानिंग और हत्या का प्रयास करने मौके पर पहुंचे और ले जाकर घटना की जानकारी ली। इस दौरान गिरफ्तार आरोपियों ने अपने द्वारा किए अपराध को कबूला।
गौरतलब है कि 21 मई की रात को नाका चौक गंजपारा durg में आरोपी अक्षत दुबे, अमिताभ दुबे उर्फ चंदू, शुभम शर्मा, वंश राजपूत के द्वारा पुरानी रंजिश के वाद विवाद के कारण एक राय एक सलाह होकर योजनाबद्ध तरीके से हत्या को अंजाम दिया और हत्या करने की नीयत से धारदार चाकू से श्री राम यादव उर्फ मंत्री यादव को पचरीपारा कुआं चौक निवासी पर चाकू से वार कर मंत्री यादव के पैर, पेट एवं शरीर के अन्य हिस्सों पर वार किया। गंभीर रूप से घायल मंत्री यादव को हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। प्रकरण के अन्य फरार आरोपी अमिताभ दुबे उर्फ चंदू एवं संदेही अजय दुबे की पतासाजी के लिए अलग-अलग जिलों में एसीसीयू एवं थाना सिटी कोतवाली durg की टीम रवाना कर दी गई है। ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.